Hello friends, welcome back. आज के इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेरी जो आते हैं आते हैं जो एंट्री हो जाता है, स्टॉक प्रॉफिट में भी जाता है, बट प्रॉफिट को कैप्चर नहीं कर पाते हैं। वो कैप्चर कब होगा? जब आप प्रॉफिट बुक करना सीखेंगे। प्रॉफिट हम लोगों को कब बुक करना है, किस लेवल पे बुक करना है, क्यों बुक करना है, ये सभी पॉइंट्स जब तक आपको क्लियर नहीं होगा डेफिनेटली जो है आपको काफ़ी यहाँ पे लॉस होने वाला है। लॉस इन द सेंस जो आपको कई बार प्रॉफिट होगा और वो प्रॉफिट को आप कैप्चर नहीं कर पाएंगे। अगर आप मेरे TELEGRAM ग्रुप पे जाएंगे या फिर TWITTER हैंडल पे जाएंगे तो मैं जितने भी स्टॉक्स देता हूँ, अगर ब्रेकआउट पे भी देता हूँ तो फिर मैं उसको प्रॉपरली डिफाइन करता हूँ जो आपका स्टॉप लॉस क्या होने वाला है, आपका टारगेट क्या होने वाला है। तो एक फिक्स टारगेट आपको मिलता है। लेकिन कई बार लोग क्या करते हैं, जब टारगेट आता है लोगों को लगता है, सपोज किसी स्टॉक का टारगेट जो है दो दिन के अंदर आ गया, लोगों को लगता है और बढ़ेगा और वहां पे टारगेट आने के बाद स्टॉक में गिरावट आ जाता है। अब वो रिग्रेट करते हैं जो प्रॉफिट मैंने क्यों नहीं बुक किया। इन सभी पॉइंट्स से बचने के लिए जो है हम लोगों को क्या करना चाहिए, तो इसी पॉइंट्स के ऊपर जो है हम लोग डिटेल में आज बात करने वाले हैं। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और यहाँ से हो सकता है आपको अगर कहीं पे थोड़ा बहुत क्वेरी होगा, डाउट होगा, तो वो भी क्लियर होने का चांस जो है काफी ज्यादा हो जाएगा। तो इसी वजह से वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। चलिए बात करते हैं, हम लोग लाइव एग्जाम्पल के साथ बात करने वाले हैं, तो आप लोग जो है ध्यान से पेशेंस के साथ इस चीज को समझिए। सबसे पहले अगर बात करेंगे तो हम लोगों को प्रॉफिट कैसे बुक करना है। अब जनरली मैं जो है वो चार तरीके यूज करता हूँ। चार में से कौन दो बेस्ट मैं यूज करता हूँ ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। पहले चारों जो है मेथड को समझते हैं, लास्ट में हम लोग डिसाइड करेंगे मैं कौन से दो मेथड को प्रीफर करता हूँ। तो चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं। सबसे पहला है फिक्स्ड टारगेट। फिक्स्ड टारगेट का मतलब हो गया, अब यहाँ पे हम लोग एग्जांपल्स के साथ समझते हैं। यहाँ पे B E M L, B E M L को मैंने अपने TWITTER हैंडल पे भी पोस्ट किया था, TELEGRAM पे भी पोस्ट किया था। इनकेस अगर अभी तक आप लोगों ने TWITTER और TELEGRAM को ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। काफ़ी सारे स्टॉक के अपडेट्स जो है आपको वहाँ पे मिलते रहेंगे। तो BEML की अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे जो है हम लोगों ने इस स्टॉक को कब रिकमेंड किया था, जब स्टॉक यहाँ पे 2000 के लेवल के ऊपर ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट दिया तो यहाँ पे जो है हम लोगों का एसएल क्या था, मंथली बेसिस पे यहाँ पे एक डबल बॉटम बना था, तो इस लेवल के नीचे हम लोगों का जो है एसएल था।
एसएल नो डाउट बड़ा था, बट ये मंथली चार्ट ब्रेकआउट था। उसके बाद अगर देखेंगे तो स्टॉक ने आपको एक अच्छा मोमेंटम दिया, यहाँ से 100% का जो है आपको रिटर्न बना के दिया। तकरीबन 1800 पॉइंट का हम लोगों का टारगेट था। पहला टारगेट 900 पॉइंट, दूसरा टारगेट अगेन 900 पॉइंट। क्योंकि वन इस टू टू का हम लोगों का रिस्क रिवार्ड रेशियो रहता है, तो वन इस टू वन पहला टारगेट, वन इस टू टू दूसरा टारगेट। ये यहाँ पे दोनों टारगेट अचीव हो गए। दोनों टारगेट अचीव हो गए तो यहाँ पे जो आपका टारगेट सेकंड टारगेट अचीव हुआ वो हुआ 3800 के लेवल पे। अब अगर आपने उस कॉल के बेसिस पे पोजीशन लिया है 3800 पे जो है आपको यहाँ पे पोजीशन को बुक कर लेना चाहिए। अब यहाँ पे होता क्या है, बहुत से लोग जो है पोजीशन को बुक करते नहीं है, उस टारगेट पे बुक नहीं करते हैं, उसके बाद जो है स्टॉक में करेक्शन हो गया। अब अगर आप खुद के एनालिसिस पे नहीं लिए हैं, अगर आप कहीं से देख के लिए हैं और उस केस में स्टॉक में गिरावट होना स्टार्ट हो जाता है, जब आप जो है उस चीज़ के बारे में आपको पता नहीं है जो आपने कब लिया है, क्यों लिया है, किस लिए लिया है, तो फिर आप वहाँ पे पैनिक करना स्टार्ट करते हैं और आप वहाँ पे 3800 की जगह पे ना बेच के जो है 3000 के लेवल पे, 2900 के लेवल पे, इन सभी पॉइंट्स पे आप बेच देंगे। यानी कि आप यहाँ पे पोटेंशियल जो आपका 800 900 पॉइंट का लॉस जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला तरीका है, अगर आपने कोई पोजीशन लिया है, आप सपोज यहाँ पे आपने एंट्री लिया और आपको पता है जो इसके नीचे हम लोगों का एसएल है, इतना बड़ा हम लोगों का टारगेट है, थ्री थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड का हम लोगों का टारगेट है। एटलीस्ट अगर आप यहाँ पे बुक नहीं कर रहे हैं, सपोज आपको ये लग रहा है जो 3800 से और ऊपर जा सकता है स्टॉक, स्टॉक के ऊपर न्यूज़ आ रहा है, सारा कुछ हो रहा है, स्टॉक और ऊपर जाएगा, एटलीस्ट आप यहाँ पे जो है 60-70% पोजीशन को बुक कर लीजिए। क्योंकि होता क्या है, जब यहाँ से स्टॉक जैसे ही गिरना स्टार्ट हुआ उसके बाद जो है आप पैनिक करना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहला जो है वो है फिक्स्ड टारगेट। फिक्स्ड टारगेट मतलब एक बार हम लोगों ने टारगेट फिक्स कर लिया 3800 का, तो फिर अब हम लोग 3800 पे एग्जिट कर जाएंगे। इस अब इसमें भी जो है डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन होते हैं, जो आप कब एंट्री ले रहे हैं, कौन से स्टॉक में एंट्री ले रहे हैं, फंडामेंटली कितना स्टॉक जो है स्ट्रांग है, इन सभी पॉइंट्स के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा जो है डिपेंड करता है। बट एटलीस्ट अगर आप टेक्निकली यहाँ पे ले रहे हैं और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो in the month of August ये एंट्री हुआ था और यहाँ पे जो है स्टॉक ने अपना हाई लगाया फरवरी मंथ में, तो विद इन जो है आपको seven month, within seven month stock में जो है आपको 100% का रिटर्न मिल रहा है, तो डेफिनेटली वहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए, क्योंकि सेवन मंथ के अंदर अगर आपका पैसा डबल हो रहा है तो फिर और आपको क्या चाहिए।
इसी वजह से जो है यहाँ पे सबसे पहला तरीका है फिक्स टारगेट। एक बार आपने एंट्री ले लिया तो या तो आप एसएल के लिए वेट कीजिए, एसएल में भी सेम कंडीशन, अगर स्टॉक नीचे की साइड निकलता है तो फिर आप यहाँ पे एसएल देके निकल जाइए, वापस से स्टॉक बाउंस करेगा, आप वापस से री एंट्री ले सकते हैं, लेकिन नीचे कहाँ तक जाएगा ये नहीं पता। तो इसी वजह से दोनों ही केस में अगर आप fix target fix fix SL के साथ काम कर रहे हैं तो वो सबसे पहला तरीका है। दूसरा तरीका होता है जो मार्केट के कंडीशन के अकॉर्डिंग। अब ये मार्केट के कंडीशन के अकॉर्डिंग क्या होता है, कभी-कभी स्टॉक में क्या होता है, इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल मैं आपको आईआरएफसी का देता हूँ। यहाँ पे देखिए 20 जनवरी को, 20 जनवरी को मैंने आपको दिन के दो बज के नौ मिनट पे एक ट्वीट किया था और यहाँ पे मैंने आपको क्लियरली वार्न किया था आईआरएफसी, आरबीएनएल, एसजेवीएन, इन सभी के ऊपर जो है मैंने टेलीग्राम पे भी अपने अपडेट किया था जो इन सभी स्टॉक से आपको दूर रहना चाहिए। अब क्यों दूर रहना चाहिए, इस चीज को जरूर समझिए। स्टॉक में क्या होता है, स्टॉक में पहला ब्रेकआउट हुआ आपको 25 के लेवल के ऊपर, उसके बाद अगेन स्टॉक कंसोलिडेट किया। नेक्स्ट ब्रेकआउट जब होता है स्टॉक में, यहाँ पे नेक्स्ट ब्रेकआउट देखिए 37 के लेवल के ऊपर हुआ, और ये ब्रेकआउट कब हुआ, ये हुआ जुलाई 2023 में। उसके बाद से यहाँ पे अगर आप इस पर्टिकुलर लेवल से देखेंगे तो स्टॉक ने फाइव टाइम्स से ज़्यादा का रिटर्न बना के दिया। यहाँ पे स्टॉक ने हाई लगाया 192.8 का। स्टॉक का रैली कहाँ से स्टार्ट हुआ था, अगर हम लोग यहाँ पे ओपनिंग कैंडल अगस्त मंथ के ओपनिंग कैंडल की बात करेंगे तो अगस्त मंथ का कैंडल ओपन हुआ था 39 के लेवल पे। स्टॉक ने 193 का हाई लगाया, यानी कि मोर देन फाइव टाइम्स का रिटर्न जो है स्टॉक ने यहाँ पे विद इन सिक्स मंथ बना के दिया। जनवरी मंथ में स्टॉक ने हाई लगाया। अब अगर विद इन सिक्स मंथ आपका पैसा पाँच गुना हो रहा है तो डेफिनेटली यहाँ पे बहुत से लोगों का टारगेट भी हिट हुआ होगा। जितने लोग, अब इस केस में क्या होता है, जितने भी लोग फिक्स एसएल फिक्स टारगेट पे काम करते हैं वो काफ़ी पहले निकल गए होंगे, क्योंकि यहाँ पे जब ब्रेकआउट हुआ, इस लेवल पे जब ब्रेकआउट हुआ, एसएल था 25 के नीचे, यानी कि यहाँ पे अगर आप एंट्री ले रहे हैं, सपोज अगर आप 40 पे भी एंट्री ले रहे हैं तो आपका एसएल है 15 पॉइंट का। आप यहाँ पे टारगेट क्या रखेंगे, 30 पॉइंट। 30 पॉइंट का टारगेट रखेंगे, मतलब कि आप यहाँ पे जो है 70 के लेवल पे निकल जाएँगे। बट स्टॉक जो है और रैली किया, स्टॉक और रैली किया। अब इसी चक्कर में बहुत से लोगों ने यहाँ पे आपको ट्रैप हो गए। क्यों ट्रैप हो गए? क्योंकि बहुत से लोगों ने जो यहाँ पे एंट्री लिया वो लोग यहाँ पे निकल गए। निकल गए तो अब उनको क्या लगा, वापस से जब स्टॉक यहाँ पे रैली करना स्टार्ट किया 100 तक वो लोग वेट करते रहे जो अब जो है यहाँ पे नहीं लेना है। बट अगेन जब स्टॉक इस सभी लेवल को क्रॉस करना स्टार्ट किया और सभी तरफ अगर बात करेंगे जनवरी मंथ में, दिसंबर मंथ में हर कोई बात कर रहा था रेलवे स्टॉक्स में ज़बरदस्त तेजी, हर रेलवे स्टॉक भाग रहा था, वहाँ पे आपको बाय करना चाहिए, बाय करना चाहिए। उस केस में क्या हुआ, बहुत से लोगों ने ऊपर के लेवल पे बाय करना स्टार्ट कर दिया और वो लोग ट्रैप होना स्टार्ट हो गए। एक चीज़ को आप जरूर समझिए, अगर आपने बेस पे रैली को मिस कर दिया, आपका यहाँ पे सेकेंड एंट्री पॉइंट था जब यहाँ पे एक मल्टीपल इनसाइड कैंडल का ब्रेकआउट हुआ। अगर आपने यहाँ पे मिस कर दिया, उसके बाद आप डेली चार्ट पे देखिए, डेली चार्ट पे आपको अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, डेली चार्ट पे भी आपको कहीं पे अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रहा है, यानी कि स्टॉक ने 100 के लेवल से जो मोमेंटम करना स्टार्ट किया, 100 पे भी अगर आप एंट्री ले रहे हैं तो आप एक अच्छा प्रॉफिट में। उसके बाद स्टॉक ने रिट्रेसमेंट दिया ही नहीं, तो इसी वजह से अगर आप ले रहे हैं तो फिर आपको और शॉर्टर टाइम फ्रेम में जाके देखना होगा और वहाँ पे जाके आपको देखना होगा जो क्या स्टॉक में आपको अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। इवन आप यहाँ पे देखिए 30 मिनट के टाइम फ्रेम में भी स्टॉक जो है रिट्रेसमेंट नहीं दे रहा है, तो रिट्रेसमेंट अगर नहीं दे रहा है तो स्टॉक में डेफिनेटली आपको कहीं ना कहीं एक एसएल का पॉइंट होना चाहिए, और एसएल का पॉइंट अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप दूसरे स्टॉक पे फोकस कीजिए, जरूरी नहीं है जो आपको सेम स्टॉक पे फोकस करना है। तो ये होता है मार्केट के कंडीशन के अनुसार। जो अगर आपको सपोज एनएचपीसी के केस में देखेंगे, एनएचपीसी के केस में अगर आप देखेंगे इस स्टॉक में भी आपको एक सडन यहाँ पे जो है ग्रोथ देखने को मिला। एक सडन जैसे ही ग्रोथ हुआ, आपका अगर टारगेट यहाँ पे सपोज आप लंबे समय के लिए भी होल्ड कर रहे हैं, यहाँ पे आप पार्सल PROFIT BOOK कर लीजिए, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखेंगे नो डाउट स्टॉक बहुत अच्छा है, स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रांग है, स्टॉक में, अ, कंपनी में प्रॉफिट हो रहा है, कंपनी को प्रोजेक्ट मिल रहा है, सब कुछ अच्छा है। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल मैं देता हूँ डी मार्ट का। डी मार्ट के केस में आप देखिए, डी मार्ट एक ऐसी कंपनी है लगातार ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सेल्स ग्रो कर रहा है, प्रॉफिट ग्रो कर रहा है, डेट फ्री कंपनी है, स्ट्रॉन्ग प्रमोटर का प्रेजेंस है, बहुत ही जबरदस्त प्रमोटर का जो है आपको बैकग्राउंड है। फिर भी स्टॉक यहाँ पे 2021 से 2024 यानी कि ऑलमोस्ट यहाँ पे स्टॉक जो है टू एंड हाफ ईयर कंसोलिडेट किया है। इस चीज को आप समझिए, जो कितना भी स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल कंपनी होगा वो, वो अगर एक बार रैली करेगा तो वो रिट्रेसमेंट लेगा, वो कंसोलिडेट करेगा। और यही चीज आपको समझना है। जो प्रॉफिट अगर आपको बुक, आपका टारगेट आ रहा है, PROFIT BOOK कीजिए। अगर सडन यहाँ पे आपको 100% 200% का आपको सडन तेजी देखने को मिल रहा है, डेफिनेटली वहाँ पे एटलीस्ट अपने इन्वेस्टमेंट को निकालिए। थर्ड पॉइंट अगर देखेंगे तो थर्ड पॉइंट हम लोगों का यही है, take out investment after 60-70% return. बहुत केस में क्या होता है, लोगों को लगता है जो कंपनी और तेज जाएगा, उस केस में आप क्या कर सकते हैं, सपोज अगर आपका पैसा जो है 3-4 टाइम्स हो चुका है, जैसे आरबीएनएल के केस में करेंगे, बहुत से लोगों के पास ये स्टॉक 30 रुपीज़ के लेवल के नीचे से है। इनफैक्ट मेरे पास भी ये स्टॉक जो है 30 रुपीज़ के लेवल के नीचे से है, आईआरएफसी भी है। यहाँ पे जो है आप इन्वेस्टमेंट निकाल लीजिए, आपका 4 टाइम्स 5 टाइम्स हो रहा है, इन्वेस्टमेंट निकाल लीजिए, रेस्ट को होल्ड कीजिए। एटलीस्ट आपका पैसा मार्केट में नहीं लगा है तो आप पेशेंस के साथ इस चीज़ को होल्ड कर पाएँगे।
और लास्ट है ट्रेलिंग एसएल। ट्रेलिंग एसएल में आपको हमेशा रिग्रेट रहता है। रिग्रेट क्या रहता है, बहुत से लोग जो है ट्रेलिंग एसएल यूज करते हैं। अब उसका भी अलग-अलग होता है, हर आदमी का साइकोलॉजी अलग-अलग होता है और उस हिसाब से जो है वो लोग यूज करते हैं। बहुत कोई यूज करता है स्विंग के बेसिस पे, जैसे ये स्विंग के नीचे वापस से यहाँ पे, वापस से यहाँ पे, इस तरह से। बहुत लोग यहाँ पे यूज करते हैं जो मंथली कैंडल के लो के नीचे जो है अपने एसएल को ट्रेल करते जाते हैं। तो अब इनका भी साइड इफेक्ट है, या फिर आप बोले जो प्रोज और कॉन्स है। अगर मोमेंटम कंटिन्यू रहा, बहुत ही शार्प मोमेंटम रहा, तो आप जो है मैक्सिमम यहाँ पे कैप्चर कर पाएंगे। अगर सपोज थोड़ा वॉलेटाइल स्टॉक है, फ्रिक्वेंटली जो है अप डाउन करता है, तो वहाँ पे उस केस में जो है आपका एसएल काफ़ी बार हिट होगा। तो ये डिपेंड करता है जो आप किस टाइप के स्टॉक को ट्रेड कर रहे हैं, क्या आपका टारगेट होने वाला है, क्या सोच के साथ आपने स्टॉक को लिया है। तो ये सभी पॉइंट्स जो है आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। अब बात करते हैं जो, जो मेरा कौन सा दो बेस्ट तरीका है। मैं सबसे पहले अगर शॉर्ट टर्म के लिए मैं ट्रेड कर रहा हूँ, सपोज मैं डेली चार्ट पे ट्रेड कर रहा हूँ, उससे कम टाइम फ्रेम में, डेली चार्ट से नीचे के टाइम फ्रेम पे अगर मैं ट्रेड कर रहा हूँ, तो मैं फिक्स टारगेट जो है वो लेके निकल जाता हूँ। जितना मेरा फिक्स टारगेट है मैं उसको लेके निकल जाऊँगा, जो मेरा टारगेट है वहाँ पे मैं एग्जिट कर जाऊँगा। इन केस अगर वीकली बेसिस पे ट्रेड कर रहे हैं, मंथली बेसिस पे ट्रेड कर रहे हैं, उस केस में क्या करता हूँ, उस केस में जो है आप यहाँ पे 70-80% या फिर 100% का अगर रिटर्न हो जाता है तो फिर आप वहाँ से अपने इन्वेस्टमेंट को निकाल लीजिए, रेस्ट को आप होल्ड कर सकते हैं। दैट टू डिपेंड करता है जो आप किस टाइप के कंपनी में ट्रेड कर रहे हैं। अगर आप डी मार्ट में ट्रेड कर रहे हैं आप इसको होल्ड कर सकते हैं। अगर आप कोई और दूसरी टाइप से जहाँ पे कि कंप्लीटली ओनली आप टेक्निकल बेसिस पे ट्रेड ले रहे हैं तो फिर वहाँ पे एग्जिट करना ज़्यादा है। लेकिन कहीं पे अगर फंडामेंटली भी आपको स्ट्रांग है कंपनी, टेक्निकली भी आपको स्ट्रांग लग रहा है, तो फिर उस कंपनी को आप होल्ड कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को कुछ एक क्लियरिटी मिला होगा। फिर भी अगर कोई भी डाउट हो तो आप लोग जो है नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। वापस से हम लोग इसके ऊपर जो है एक क्वेरी वीडियो बनाएं। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।